अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ रेशमा। मैं वेलकम करती हूँ आपका tammos kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मटन फैट करी, यानी कि बकरे की चर्बी का सालन। बहुत ही टेस्टफुल तरीके से बनाएंगे फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करिए। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल tammos kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसे बनाया कैसे है। कढ़ाई में हमने वन फोर कप तेल डाल दिए हैं। उसमें हमने दो तेज़पत्ता, तीन हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार लौंग और दो बड़ी इलायची डालेंगे, यानी कि काली इलायची दो डाल देंगे। इसे हम थोड़ा सा चटकने देंगे। फिर इसमें हम मीडियम साइज़ की फ़ाइन चॉप की हुई प्याज डाल देते हैं। प्याज को हम हल्का सा सोटे कर लेते हैं पहले। अच्छे तरीके से चम्मच चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हम इसे पका लेंगे पहले। तो प्याज सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें हम वन टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं प्याज के साथ में और भून लेंगे एक से डेढ़ मिनट तक के। तो हमने अदरक और लहसुन का कच्चापन दूर होने तक के इसे दो मिनट तक के पका लिए हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ मसाले। पहले हम डालेंगे सिर्फ हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर हम डालेंगे हाफ टी स्पून। हल्दी पाउडर डालकर हम अच्छे तरीके से पहले मिक्स कर लेते हैं। हल्दी पाउडर तेल में पकती है ना फ्रेंड, तो फ्लेवर बहुत अच्छा आता है हल्दी पाउडर का। तो ये देखिए, हमने हल्दी पाउडर डालकर इसे एक मिनट के लिए पका लिए हैं। फिर इसमें हमने डाल दिए हैं एक टमाटर छोटे साइज़ का। अगर बड़े साइज़ का टमाटर हो तो सिर्फ आधा डाल दीजिए, इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं फ्रेंड्स। बस थोड़ी सी ग्रेवी के लिए हम थिकनेस के लिए इसमें थोड़े से मसाले डाल रहे हैं। तो वन फोर टी स्पून हमने इसमें नमक डाल दी है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। नमक डालने से प्याज और टमाटर जल्दी गल जाएंगे। फ्रेंड्स, रेसिपी अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। हाफ टी स्पून डालेंगे धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून से भी कम डाल देंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर, गरम मसाला वन फोर टी स्पून, लाल मिर्च का powder one teaspoon, Kashmiri red chilli powder half teaspoon डाल देंगे अच्छे कलर के लिए। अच्छे तरीके से हम फिर से इसे मिक्स कर लेंगे और फटाफट हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं ताकि हमारे मसाले ना जले। ये देखिए, हमने इसमें आधा कप पानी डाल दिए हैं। अच्छे तरीके से फिर से इसे स्टर कर लेंगे और अब हम इसे ढक्कन कवर कर कर पकने के लिए छोड़ देंगे पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि ये थोड़ा सा मसाला पक जाए और सॉफ्ट भी हो जाए हमारी प्याज। तो हमने छः से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ये मसाले को ढक्कन कवर कर कर पकने के लिए छोड़ दिए थे और बीच बीच में हम चम्मच चला रहे थे। और आप देख सकते हैं मसाले से तेल सेपरेट हो गया है। इसका मतलब हमारा मसाला अच्छे तरीके से पका है। थोड़ा सा चम्मच से इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी प्याज अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। गली भी प्याज थोड़ा सा चम्मच से इस तरह से घुमाते हैं ना, बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। हमने अच्छे तरीके से मसाले को मिक्स कर लिए हैं और इसमें हम आप डाल रहे हैं मटन फैट, यानी कि बकरे की चर्बी हमने इसमें ऐड कर दिए हैं अच्छे तरीके से। फिर इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे बीफ के चर्बी में भी बना सकते हो। तो इसमें हम डालेंगे गर्म पानी, एक गिलास, बड़े गिलास से एक गिलास गर्म पानी डाल देंगे। पहले हमने आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा डाल दिए हैं। फिर हमने इसमें डाले हैं मटन मसाला, वन टेबल स्पून हमने मटन मसाला डालकर अच्छे तरीके से फिर से ये देखिए इस तरह से मिक्स कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, वैसे तो चर्बी किसी को ज़्यादा पसंद नहीं होती है, लेकिन एक बार ज़रूर ट्राई करिए, पसंद आ जाएगी आपको भी। आप चाहे तो इसमें दो आलू भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स, मीडियम साइज़ से कट कर लीजिएगा और आलू भी इसमें ऐड कर लीजिए। आलू ऐड करने से पहले फ्राई कर कर डाल दीजिएगा। हमने पानी जो बचा हुआ था उसे भी ऐड कर दिए हैं। बड़े गिलास से एक गिलास पानी डाल दिए हैं। नमक फिर से हमने थोड़ा सा टेस्ट किए थे, नमक कम लग रहा था तो नमक मैं थोड़ा सा डाल दी हूँ इसमें। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा।
हमने एक बार चम्मच चलाते हुए इसे मिक्स कर लिए हैं। ढक्कन कवर कर कर इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। फ्रेंड, जैसे जैसे हमारा फैट पक जाएगा ना तो वैसे वैसे थोड़ा सा फूलने लगेगा। चर्बी हमारी फुली फुली सी दिखने लगती है। ये देखिए इस तरह से। और माशाल्लाह बहुत ही टेस्टफुल बना था, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मटन फैट करी को आप जवार की रोटी के साथ में खाइए या चावल के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टफुल लगती है फ्रेंड्स चावल के साथ में ये। ज़रूर ट्राई करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.